Hey hello welcome. So दोस्तों, अगर आप बी कॉम या बी ए या बी एस सी कर रहे हो और आप टी सी एस में जॉब चाहते हो तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है। T C S off campus hiring करने जा रही है 2020, 2021 और 2022 पास आउट स्टूडेंट के लिए। ये नॉन टेक्निकल है। अगर आप बी कॉम कर रहे हो या फिर बी ए के स्टूडेंट या बी सी ए या बी एस सी, आप इसमें एलिजिबल अप्लाई कर सकते हो। ये आपके लिए एक बेहतरीन मौका है टी सी एस में जॉब पाने का। दोस्तों, आपको वीडियोस में हम नेक्स्ट बताएंगे आप कहां से अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसका क्या प्रोसेस होगा, सारा चीज़, क्या इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, टेस्ट पैटर्न क्या होगा, सारा चीज़। तो आप हमारे साथ इस वीडियोस में बने रहें। चलिए हम लोग देखते हैं। सो दोस्तों, एक छोटा सा रिक्वेस्ट भी आपसे, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इससे रिलेटेड कोई भी वीडियोज़ मैं बनाऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसमें कि ये आप कहाँ से अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों, टी सी एस का पोर्टल है, उस पोर्टल टी सी एस के कैरियर पोर्टल पर आप आपके यहाँ पे इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसका अप्लाई करने का डिटेल सारा अभी मैं शेयर करूँगा, कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं ये लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो सबसे पहले हम लोग एलिजिबिलिटी देख लेते हैं कि कौन-कौन से स्टूडेंट इसमें एलिजिबल है। दोस्तों, अगर आप टेस्ट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर देखोगे तो इसमें क्या होगा कि आप फर्स्ट जब अप्लाई करोगे तो अप्लाई करने के बाद आप अगर एलिजिबल हो तो आपको असेसमेंट का लिंक आएगा, उस पर भी बात करेंगे। तो अब सबसे पहले देखते हैं कि एलिजिबल कौन सा है। देखोगे इसमें बेसिक एलिजिबिलिटी दिया हुआ है कि आपको ईयर बैक नहीं होना चाहिए, गैप नहीं होना चाहिए, अगर गैप है तो कितने दिन साल तक का गैप आपको कंसिडर किया जाएगा, सारा टाइप इसमें आपको दिया हुआ। आप देखोगे हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है तो candidate should have completed the course in stipulated course that is non extended education. दूसरा, आप बैकलॉग्स देखोगे तो candidate should not have no active backlogs. Currently आपके पास कोई भी एक्टिव बैकलॉग नहीं होना चाहिए इसमें एलिजिबल होने के लिए। एजुकेशन गैप आप देखोगे तो मैक्सिमम दो साल का एजुकेशन गैप आपका अलाउ है, उससे ज़्यादा का गैप अलाउ नहीं है। बाकी अगर आप एज देखोगे तो आपका एज 18 से 28 के बीच में होना चाहिए। वर्क एक्सपीरियंस आपको अगर देखोगे candidate with prior work experience up to three month are eligible to apply for TCS BPS hiring process. आप कोर्स देखोगे कौन-कौन से कोर्स वाले इसमें एलिजिबल होंगे तो आपको दिख रहा होगा क्लियरली। अगर आप बी कॉम किए हो, बी ए किए हो, बी ए एफ किए हो, B B I, B B A, B B M, B M S, B S C I T, C S general, B C A, B C S, B pharma, M pharma, अगर आप ये सब सारे कोर्स किए हुए हो तो आप इसमें एलिजिबल हो, बशर्ते आपका पास आउट ईयर 2020 या फिर 2021 या फिर 2022 होना चाहिए दोस्तों। फिर इसके बाद जब आप इसमें अप्लाई करोगे तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अप्लाई कैसे करना है, then उस पर हम लोग बात करेंगे सिलेबस का। दोस्तों, अभी रजिस्ट्रेशन का डेट ओपन है, अभी फाइनल एंड नहीं हुआ है, तो अभी तक आप जितना जल्द अप्लाई कर सकते हो आप इसमें अप्लाई कर लो। जब रजिस्ट्रेशन डेट क्लोज हो जाएगी then आपको टेस्ट का डेट आ जाएगा सामने। मैं उसके लिए भी सेपरेट वीडियोस बना दूंगा, आपको अपडेट कर दूंगा कि इसकी टेस्ट कब होने वाली है।
ठीक है, अगर आप देखोगे इसमें कि अप्लाई का प्रोसेस क्या है दोस्तों, सबसे पहले आपको TCS Next Portal पे आपको जाके क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा आपका। और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको सी टी डी टी एक आईडी मिलेगा, वो आईडी आपको लेना पड़ेगा ताकि नेक्स्ट स्टेप में रजिस्ट्रेशन करने के लिए। आप देखोगे यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है application process for TCS BPS hiring क्या है, register and complete the application form on TCS Next portal. So TCS Next portal आपका क्या है, आप देखोगे ये एक वेबसाइट है टीसीएस का नेक्स्ट पोर्टल। यहाँ पे आपको एम्प्लॉय के स्टूडेंट के जो अप्लाई करते हैं सारे डिटेल्स यहाँ पे ही उनको फिलअप करना होता है। तो इस वेबसाइट का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप यहाँ से आके सबसे पहले आपको Register Now पे क्लिक करना है। तो जैसा कि मैंने बताया ये नॉन आईटी है, आईटी नहीं है, तो आपको अप्लाई करते वक्त बीपीएस पे सेलेक्ट करना है, बिजनेस प्रोसेस सर्विसेज। सो आपको इस पर क्लिक करके आपको नेक्स्ट आगे का प्रोसेस क्या करना है, अपना बाकी सारा डिटेल्स वगैरह दे के सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करोगे आपको एक आईडी मिल जाएगी, इसी आईडी के बेस पे आप क्या करोगे, आगे आपको नेक्स्ट प्रोसेस में अप्लाई करना है। तो जैसे आप देखो यहाँ पे in case you have already C T D T I D, so जब आप यहाँ पे अप्लाई कर रजिस्ट्रेशन कर लोगे, अपने सारे डिटेल्स, कॉलेज के एजुकेशन, मार्कशीट, बाकी सारे डिटेल्स अपलोड कर लोगे, then आपको आईडी जनरेट होगी और वो आईडी आपको हेल्प करेगी आपके फाइनली फॉर्म फिलअप करने में। यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है, देखोगे if you are new user kindly log in to TCS Next portal, click here. ये लिंक मैंने इसी का सेम यहाँ से उठाया था। और देखोगे register now, choose category as BPS, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया। आप बीपीएस सेलेक्ट करके सारे डिटेल्स के साथ जब अपलोड कर देते हैं, as the final step click here to apply TCS BPS hiring. अब जब यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपको अप्लाई करने का ऑप्शन मिलेगा। अप्लाई करने का क्या ऑप्शन मिलेगा, ये वेबसाइट खुलेगी, इसका भी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप यहाँ पे जब आओगे तो आपको यहाँ पे भी वही सारे डिटेल्स मिले हुए होंगे, बेसिक से डिटेल्स जो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया कि कौन-कौन से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या इसके डेट होंगे, कौन-कौन से अप्लाई कर सकते हैं, वो सारे। फिर इसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सारे डिटेल्स फिर से आ जाएंगे कि अगर आपने TCS Next Portal पे अप्लाई नहीं किया है तो पहले TCS Next Portal पे आप अप्लाई कीजिए, बाकी सारे डिटेल्स। फिर इसके बाद आपको जैसे कि आपने आप ऑलरेडी इस यहाँ पे आके अप्लाई कर चुके होगे तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो आपकी आईडी होगी, टीसीएस रेफरेंस नंबर जो होगा वो T D T I D या सी टी I D वो डालना है। डाल के आप यहाँ नेक्स्ट करोगे। नेक्स्ट करने के बाद बाकी आपको फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा। जैसा देख रहे हो अभी क्या है, थर्टीन परसेंट कंप्लीटेड हुआ है। जब आप सारा फिलअप कर लोगे तो आपका फिर स्टेटस आप आके यहाँ TCS Next Portal पे लॉगिन करोगे। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे क्या होगा, आपके सारे स्टेटस दिखेंगे जब आप लॉगिन करोगे। तो अभी जैसे कि मेरा ऑलरेडी किया हुआ है तो यहाँ पे देखोगे अप्लाई फॉर ड्राइव का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आप अप्लाई भी कर सकते हो, है ना। फिर उसके बाद जब यहाँ ट्रैक में एप्लीकेशन पे आओगे तो ट्रैक में एप्लीकेशन में यहाँ आपको आपको सारे डिटेल्स दिख जाएंगे कि अप्लाई फॉर ड्राइव, अप्लाई किया हुआ सारा आपको यहाँ पे मिलेगा दोस्तों।
सो आप यहाँ आके अप्लाई कर लीजिए। आपको कोई भी दिक्कत होती है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अभी मैं तो वीडियोस अप्लाई करने का नहीं बना रहा हूँ, आपको अगर कमेंट आएगा तो मैं उस कमेंट के बेस पे भी मैं एक सेपरेट वीडियोस बना दूंगा जिसमें आपको एक्सप्लेन करूँगा कि आपको अप्लाई कैसे करना है दोस्तों। फिर उसके बाद हम लोग देख लेते हैं टेस्ट पैटर्न क्या होगा। फ्रेंड्स, इसका टेस्ट पैटर्न बहुत ही ईजी और बहुत ही सिंपल होने वाला है। एज ये टेक्निकल नहीं है तो इनमें कोडिंग वगैरह कुछ भी नहीं होने वाला है। इनमें तीन सेक्शंस होंगे आपके, डायरेक्टली न्यूमेरिकल एबिलिटी का होगा और वर्बल एबिलिटी का होगा और रीजनिंग एबिलिटी का होगा। इन तीनों सेक्शंस का आपको असेसमेंट देना है। इसमें आपको अगर देखोगे नंबर ऑफ क्वेश्चन 26 है, एक में 24 है और 30 है। अगर आप इसमें पास कर जाते हो तो आपका डायरेक्ट इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बाद आप डायरेक्ट टीसीएस में आप जॉब के लिए एलिजिबल हो जाएगा दोस्तों। सो आप अगर आप चाहते हो कि मैं एक सेपरेट वीडियोस बनाऊं इनके सिलेबस को लेकर, इसको एक्सप्लेनेशन को लेकर, तो आप कमेंट करके हमें बताओ, इस पर रिलेटेड भी मैं एक वीडियोस बनाऊंगा। तो चलिए दोस्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट। आप इसमें अप्लाई कीजिए, अगर कोई भी इशू होता है आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.